अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल अखंड मंथन। भविष्य मालिका वेब सीरीज का 21वां सीजन आरंभ हो चुका है, जिसमें अभी तक हम आपको तीन एपिसोड दिखा चुके हैं, लेकिन अभी भी आप भविष्य मालिका की भविष्यवाणियों पर प्रश्न उठाते ही रहते हैं और जिसका उत्तर भी हम आपको लगातार देते जा रहे हैं, किंतु आप तब भी संतुष्ट नहीं होते। तो लीजिए, अभी एक ही दिन पहले भविष्य मालिका की एक और भविष्यवाणी भी सत्य हो गई है, जिसका साक्ष्य अब हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। पहले आपको साक्ष्य दिखाते हैं, फिर बताते हैं कि आखिर एक दिन पहले ऐसा क्या हुआ कि सारा का सारा संसार ही ठप सा हो गया। भविष्य मालिका में लिखा है, वैज्ञानिकों यंत्र अचल होइबे, हरि चक्र घुरु थिबो, कल कारखाना शून्य भांगी, जीबो गुप्ते के ही ना जाड़ीवो। अर्थात वैज्ञानिक यंत्र काम नहीं करेंगे, हरि चक्र घूम रहा होगा, कल कारखाने नष्ट हो जाएंगे और गुप्त रूप से अर्थात कारखानों में आग लगने का कारण पता नहीं चल पाएगा। फिर लिखा गया है कि निकट रे गोड़ चहड़ वैज्ञानिक यंत्र अचल, अनंत जुटटी होइब अच्युत कामना पूरी। अर्थात शीघ्र ही युद्ध आरंभ होगा और वैज्ञानिक यंत्र अचल हो जाएंगे और काम करना बंद कर देंगे और अनंत युग का स्वामी अच्युतानंद दास जी का ये स्वप्न पूरा हो जाएगा। फिर इसके आगे लिखा गया है, चौबीसों रो लेखा यंत्र उलटी पड़ीबो, कंप्यूटरो मोबाइलो कामो ना जे देबो, कोलो कारखाना सबु भांगीड़ा जे जीबो। अर्थात 2024 में कंप्यूटर और मोबाइल जैसे उपकरण भी काम करना बंद कर देंगे और कल कारखाने भी धीरे धीरे ठप होने लगेंगे। अब ये कंप्यूटर और मोबाइल के ठप होने की बात जो 600 वर्ष पूर्व लिख दी गई थी, वह एक दिन पहले सत्य हो गई है। आपने देखा होगा कि कैसे 19 जुलाई को संसार भर के इक्यानवे देशों के सारे कंप्यूटर ठप पड़ गए। अब आप कहते हैं ना कि हम बता रहे हैं वह सत्य नहीं होता, तो आप ही बताएं आखिर कैसे एक वायरस के कारण माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनी पूरी पूरी तरह से असहाय हो जाती है और उस छोटी सी खराबी को ठीक करने में 16 घंटे से भी अधिक समय इस कंपनी को लग जाता है, जबकि माइक्रोसॉफ्ट संसार की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है और उनके पास ऐसी समस्याओं के समाधान के लिए एक पूरी टीम पूरी तरह से समर्पित रहती है। फिर भी ऐसा आखिर क्यों हुआ, ये सोचने वाली बात है। माइक्रोसॉफ्ट में आई एक तकनीकी गड़बड़ी के चलते हज़ारों फ्लाइट कैंसिल करनी पड़ी और कई बैंकों की सेवाएं भी ठप हो गईं। इतना ही नहीं, अस्पताल, शेयर बाजार और कॉलिंग सेवाएं भी प्रभावित हुईं।
यद्यपि माइक्रोसॉफ्ट के अनुसार आउटेज के कारण उत्पन्न समस्या को क्राउड स्ट्राइक से ठीक कर दिया गया, लेकिन उसे अभी पूरी तरह से ठीक होने में समय लग सकता है। ये क्राउड स्ट्राइक माइक्रोसॉफ्ट के डिवाइस को वायरस से बचाने का काम करता है। क्राउड स्ट्राइक में तकनीकी कमी के चलते पूरा सर्वर ही डाउन हो गया। पूरी दुनिया में माइक्रोसॉफ्ट के आउटेज के कारण हड़कंप मच गया, लेकिन रूस और चीन इससे बच गए। इसके चलते इन दोनों देशों की प्रशंसा भी की जा रही है, क्योंकि रूस और चीन पहले से ही इस बात को लेकर के सतर्क और सचेत थे और उनका अमेरिकी कंपनियों पर निर्भर रहना उन्हें पता था कि ये खतरे से खाली नहीं हो सकता है। इसी के चलते दोनों ने वर्ष 2002 में ही अपनी तकनीकी को विकसित किया था और इसी कारण दोनों देशों को माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर ठप होने से उनके ऊपर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ा। अब आप ही बताएं कि आखिर ये क्या हुआ? क्या आपको अब भी भविष्य मालिका की भविष्यवाणी के सत्य होने में कोई संदेह दिखता है? और अभी तो ये आरंभ है, आगे आगे जैसे जैसे समय व्यतीत होता जाएगा एक एक बात आपके सामने सच होकर आने लगेगी। तो चलिए आरंभ करते हैं आज का एपिसोड। आज के अंक में देखिए कि कैसे 2024 के पश्चात बदल जाने वाला है ये संपूर्ण कलयुग, किंतु जो समय सीमा हमें प्राप्त हुई है उसे लेकर ये कहा नहीं जा सकता कि ये घटनाएं इसी समय सीमा के अंदर घट सकती हैं, क्योंकि भविष्य मालिका का जब हमने गंभीरता से अध्ययन किया तो हमें ज्ञात हुआ कि एक ही घटना के कई स्थान और समय दिए गए हैं। कल्कि अवतार को लेकर के, उनके माता-पिता को लेकर के भी कई प्रकार के वर्णन प्राप्त हो रहे हैं। अतः जब हम इन सारे तथ्यों को गंभीरतापूर्वक इसका विश्लेषण करते हैं तो हमें ये ज्ञात होता है कि श्री जगन्नाथ घटनाओं का संकेत तो दे रहे हैं, किंतु इन घटनाओं के घटने के कई समय को दे करके वो लोगों के बीच भ्रम भी उत्पन्न कर रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि भगवान संकेत भी दे रहे हैं और भ्रम भी उत्पन्न कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों है? तो इसका जो हमें संकेत प्राप्त हुआ है वो ये है कि भगवान नहीं चाहते हैं कि वास्तविक समय की सीमा किसी भी भक्त को पता चले, क्योंकि यदि वास्तविक समय सीमा पता चल गई तो भगवान के कार्य में कोई भी विघ्न डाल सकता है। एक बात और भी ध्यान देने योग्य है कि जब भगवान ने भविष्य मालिका के माध्यम से आने वाले समय का वर्णन जब 600 वर्ष पूर्व ही कर दिया था, तो आखिर ये बातें इन 600 वर्षों में कभी भी किसी के सामने क्यों नहीं आईं? आखिर ऐसा क्या रहस्य है कि भगवान चाहते थे कि कोई भी ना जाने, किंतु घटना की सूचना देकर वो लोगों को सचेत भी करना चाहते थे। सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि जब संसार के सभी ग्रंथ और उसमें लिखी गई बातें जब सबके सामने बहुत पहले ही आ गई थीं, तो फिर ये ग्रंथ लोगों की पहुंच से इतना दूर क्यों रहा? और भगवान श्री जगन्नाथ ने डेढ़ लाख पांडुलिपियों के माध्यम से विभिन्न प्रकार के वर्णन क्यों दिए?
दूसरी बात यह है कि जब संस्कृत में लिखे और यहाँ तक कि पाली भाषा में लिखे गए ग्रंथों का अनुवाद भी संसार की कई भाषाओं में हो चुका है, तो फिर ये ग्रंथ सबसे अछूता कैसे रह गया? क्या आपको नहीं लगता कि ये भगवान की कोई बहुत बड़ी माया है और इसका पता भी धीरे-धीरे चल ही जाएगा? किंतु मालिका के डिकोडरों और शोधकर्ताओं ने जो समय अब निकाला है वह हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो मालिका के अनुसार वर्ष 2025 में जब शनि मीन राशि में गोचर करेंगे, उस समय सूर्य के भी मीन राशि अथवा मेष राशि में गोचर के समय सूर्य से भयंकर अग्नि की वर्षा होगी। इसी कालखंड में सूर्य से सौर तूफान उठने की बात तो वैज्ञानिक भी बता रहे हैं, क्योंकि खगोलविदों के अनुसार 2025 तक आते आते सूर्य से उठने वाली गर्मी अत्यंत प्रचंड हो जाएगी और इसी कारण धरती की रक्षा करने वाला जो गुरुत्वाकर्षण बल है वह 60% तक कमजोर हो चुका होगा। जब पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कमजोर होगा तो पृथ्वी का अंत ये भी एक कारण बन सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि सूर्य हमारी पृथ्वी से काफी बड़ा है और उसके गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही काफी ग्रह उसकी परिक्रमा करते हैं। यदि पृथ्वी का ये गुरुत्वाकर्षण बल कमजोर हुआ तो सबसे पहले वायुमंडल समाप्त होगा और वायुमंडल के समाप्त होते ही पृथ्वी पर जीवन के समाप्त होने की आशंका बढ़ जाएगी। बिना गुरुत्वाकर्षण बल के पृथ्वी की सारी की सारी वस्तुएं वजनहीन हो जाएंगी, किंतु जैसे ही धरती की ये ग्रेविटी समाप्त होगी, हमारे साथ-साथ इस धरती पर रहने वाली सभी वस्तुएं, इमारतें, रेल, सड़क, समुद्र, बिजली के तार, डैम, बांध सब तैरने लगेंगे और ये एक भयानक विनाश जैसा ही दृश्य होगा। इसके अतिरिक्त गुरुत्वाकर्षण बल समाप्त होने से ग्रह, हवा, पानी और पृथ्वी के वायुमंडल को नीचे खींचने से रोक देगा। अचानक इतना कम वायुदाब होने से सभी के कान फट जाएंगे, पृथ्वी से ऑक्सीजन भी चला जाएगा। ऑक्सीजन के बिना H2O क्या है? ये सही है, पानी हाइड्रोजन गैस बन जाएगा, जिससे प्रत्येक जीवित सेल में तत्काल विस्फोट हो जाएगा। बेशक ये 5 सेकंड में समाप्त हो जाएगा और जब गुरुत्वाकर्षण बल वापस आएगा तो हम में से कोई भी नहीं बचेगा। दूसरी बात जो मालिका में लिखी गई है कि सूर्य जब अपनी अग्नि से धरती को जलाएगा तो मानव निर्मित सभी उपकरण किसी खिलौने से अधिक कुछ नहीं रह जाएंगे और आधुनिक वैज्ञानिक प्रगति के सारे आविष्कार देखते-देखते समाप्त हो जाएंगे। ये लिखा गया है कि गुरुत्वाकर्षण बल के कम होते ही धरती की कक्षा में स्थापित उपग्रह कई टुकड़ों में विभक्त होकर तेजी से गिरेंगे, जो उल्कापात जैसा ही दृश्य निर्मित कर देंगे। ये बड़े-बड़े लोहे के टुकड़े जहां-जहां गिरेंगे वहां-वहां विनाश होगा। साथ ही जब वर्ष 2025 तक सौर तूफान धरती पर आएगा तो सारी आधुनिक दुनिया भी समाप्त हो जाएगी और संभवतः इसी के बाद कल्कि अवतार घोड़े पर सवार होकर के प्रकट हो जाएंगे।
अब आप ही विचार करें कि जब आधुनिक मानव के पास मशीन गन जैसे आधुनिक हथियार हैं तो भगवान कल्कि घोड़े पर सवार होकर तलवार लहराते हुए क्यों लोगों को दर्शन देंगे? कारण ये है कि उन्हें ऐसा इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि उनके अवतार के समय पृथ्वी पर से विज्ञान और उससे जुड़े सारे अत्याधुनिक अस्त्र शस्त्र एवं वाहन नष्ट हो जाएंगे। इसीलिए जब कल्कि भगवान प्रकट होंगे तो उन्हें तलवार यानी खड्ग जैसे अस्त्र की आवश्यकता पड़ेगी। इसी 2025 के आसपास कल्कि भगवान के बड़े भैया बलभद्र जी अत्यंत क्रोधित हो जाएंगे और उनके क्रोध के वेग से कल कारखानों में और फैक्ट्रियों में जहां भी किसी वस्तु का उत्पादन होता है उसमें विस्फोट हो जाएगा। एक प्रकार से देखा जाए और भविष्य मालिका की भविष्यवाणियों पर विश्वास किया जाए तो इस ग्रंथ के अनुसार 2025 के बाद मनुष्य पाषाण युग में प्रवेश करने जा रहा है। सतयुग के उदय से पूर्व हमें कुछ वर्ष तक पाषाण युग में ही समय व्यतीत करना पड़ सकता है। बहुत लंबे समय तक कोई नया आविष्कार नहीं होगा और बिजली पानी सभी का अभाव हो जाएगा। इसी कालखंड में कई पाखंडी लोग स्वयं को हनुमान, वशिष्ठ, अश्वत्थामा, व्यास, लक्ष्मण, ध्रुव आदि, नारद आदि नामों से बुलाने लगेंगे। जब इतने सारे फर्जी अवतार सामने आएंगे तो समाज के लोग भ्रमित होने लगेंगे। इस समय कलयुग का प्रभाव इतना गहरा होगा कि समाज के बहुत से लोग इन्हीं तथाकथित अवतारों के जाल में फंसकर दिशाहीन हो जाएंगे और वास्तविक भगवान को लोग भूल जाएंगे। इसी के बाद घोड़े पर सवार होकर कल्कि भगवान का प्रकटीकरण होगा एवं कल्कि भगवान अपनी सेना के साथ घोड़े पर सवार होकर आएंगे। कल्कि भगवान का घोड़े पर सवार होने का एक संकेत ये भी है कि उस समय तक आधुनिक पेट्रोल, डीजल या फिर बिजली से चलने वाले सारे वाहन समाप्त हो जाएंगे। आज जब युद्ध आधुनिक हथियारों जैसे मशीन गन, तोप, गोला बारूद, परमाणु बम, हाइड्रोजन बम से, रॉकेट से लड़े जा रहे हैं, तो कल्कि भगवान की ऐसी क्या व्यवस्था होगी कि उन्हें तलवार उठाना पड़ेगा और घोड़े की सवारी करनी होगी। मालिका में यह भी लिखा है कि जो भक्त दिव्य दृष्टि वाले होंगे तो वे भगवान को पहचान लेंगे और भगवान भी ऐसे भक्तों को पहचान लेंगे। लेकिन इतना तो तय है कि कलयुग के अंत में जब भगवान कल्कि प्रकट होंगे तो उससे पहले विनाश की अधिकांश घटनाएं घट चुकी होंगी और भगवान जब आएंगे तो ये लंबा युद्ध नहीं होगा, बल्कि बहुत थोड़े से समय में सब कुछ समझ आ जाएगा। कलयुगी विद्या का प्रवेश हुए बिना सत्य का प्रवेश कभी नहीं हो सकेगा। कलयुग का अंत करने के लिए सूर्य देव का प्रकोप भी काफी होगा, क्योंकि सूर्य के प्रकोप से धरती का एक बार अंत पहले भी हो चुका है। वर्ष 2025 में जब सौर तूफान के कारण सारी आधुनिकता समाप्त हो जाएगी, तब चक्र तलवार जैसे अस्त्रों से लड़ना ही पड़ेगा, क्योंकि तब आधुनिक हथियारों का कोई स्थान नहीं रह जाएगा। सारे संसार की अर्थव्यवस्था धराशायी हो जाएगी, क्योंकि युद्ध के कारण प्रत्येक देश में अन्य उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन भी बंद हो जाएगा। ये एक ऐसा समय होगा जिसमें बिजली जैसी ऊर्जा भी नहीं मिलेगी और हर व्यक्ति बस अपने प्राण बचाने में ही सारी शक्ति झोंक देगा।
अनंत युग के बाद जब सतयुग का आरंभ होगा, तब प्रभु कल्कि अपनी सुधर्मा सभा में विश्वकर्मा भगवान को ये आज्ञा देंगे कि वे सारी पृथ्वी पर पुनः सारे निर्माण कार्य को आरंभ करें और विज्ञान तथा अन्य विद्याओं को सारे संसार में स्थापित करें। भगवान ये निर्माण इसलिए कराएंगे क्योंकि बिना नए भवन और अन्य सुविधाओं के वो राज्य कार्य कैसे चलाएंगे। इसी के बाद प्रभु के निर्देश से विश्वकर्मा भगवान धरती पर पुनः भवन भुवन का निर्माण करेंगे और कल कारखानों की भी स्थापना की जाएगी। कहा जाता है कि विश्वकर्मा भगवान ने अपना ये दिव्य ज्ञान कलयुग के प्रारंभिक काल में ही गुप्त कर दिया था, वरना विज्ञान का विकास और भी तीव्रता से होता। विश्वकर्मा भगवान का ये मानना था कि यदि ये गुप्त एवं दिव्य विद्याएं पृथ्वी पर रहती तो कली का मूर्ख मानव इन विद्याओं का दुरुपयोग करता, इसीलिए उन्होंने सतयुग आने तक इन विद्याओं को गुप्त रखा था। कहा जा रहा है कि सतयुग का काल ऐसा स्वर्णकाल होगा जहां ना कोई रोगी होगा, ना कोई दुखी होगा और ना किसी के मन में कोई विकार होगा। सतयुग में कोई बूढ़ा भी नहीं होगा और समय का प्रभाव वैसे भी नहीं पड़ेगा जैसे कलयुग में पड़ रहा है। सतयुग की प्रजा सबसे सुखी प्रजा होगी और वह आनंदित होकर प्रभु के भजन में अपने आप को लगाए रखेगी। इसीलिए जो दर्शक कहते हैं कि ऐसी भविष्यवाणियों से निराशा फैल रही है, तो हम आपको बता दें कि आने वाला समय अब तक का सबसे बड़ा स्वर्णिम काल कहा जाएगा और ये ऐसा सुंदर आनंदित समय होगा जिसकी अभी किसी ने कल्पना भी नहीं की है। तो दर्शकों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ और भविष्य मालिका की रोचक जानकारियों के साथ। किंतु हम आपसे जाते जाते ये अनुरोध करेंगे कि आप इन भविष्यवाणियों से भयभीत मत हों, इन्हें मात्र एक रोचक जानकारी मानकर ही देखें। इनसे भयभीत होने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है, किंतु सावधान अवश्य रहें क्योंकि जो आने वाला समय है वो हमको 2020 में एक संकेत तो दे ही गया है कोरोना वायरस के माध्यम से। अगर इसके बाद भी हम नहीं संभलते हैं तो फिर इसमें त्रुटि हमारी ही होगी। तो मिलते हैं कल एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। धन्यवाद, नमस्कार।